हेलो दोस्तो हुमेशकार इसे हम किसी चानल में मैं आप सिबलम का दिल से बहुत-बहुत सोगत करता हूँ सो दोस्तो इस बड़े में बात होने वाले एक बहुत बड़ी खबर के बारे में ठीक है जैसे कि संडे की दिन हमेशा में आप लोगों को बताता हूँ कि RBA से भी यह अभी रिसेंटली कुछ जादा ही हम लोगों को स्ट्रिक्ट होते वे देखने का आपे मिल चुके हैं और खास करके तो RBA आते जाते बहुत सारे companies के और RBA के और से हम लोगों को restrictions देखने का आपे मिल रहे हैं और वो भी business level के restrictions और इन चीजों के चलते क्या हो रहे है company के shares हम लोगों को collapse होते वे देखने का आपे मिल रहे है विकाज अगर आपका business impact होगा तो आप सभी लोगों को पता है ये formula बहुत ही simple है कि आपका revenue गिर जाता है revenue गिरेगा तो आप लोगों का क्या हो जाएगा revenue गिरेगा profit गिरेगा profit गिरेगा तो earning गिरेगा and ultimately आपका share price भी गिरेगा तो ये चीज़े हम लोगों को देखने को मिल जाती है ऐसा है कुछ अभी एक और company के साथ हम लोगों को होते वे देखने को आपे मिल चुका है अगर में recently कुछ बड़े developments की बात करें तो आप सभी लोगों कपता है सबसे पहले तो जो शुरुआत या पर होई थी वो पेटीयम के साथ होते वे देखने को मिल चुका है पेटीयम पेमेंट बैंक की बात करें तो देन उसके बाद IFL Finance की बात करें तो उसका भी चार्ट पेटन आप देख सकते हैं अब जोरदार तरीके से गिरा था येस गोल लोन नहीं नहीं देख सकते करके अगर EUM के साथ से अगर देखा गया गोल लोन सेग्मेंट में इस सेकेंड नंबर की कमपनी है तो इतना बड़ा जटका इनको भी आपे लग गया जो की profitability में इनका काफी बड़ा contribution यापे देता था 32% के आसपास then JM Financial के और भी restriction यापे डाल दिया आप देख सकते हैं जबरदस गिरावट हम लों को देखने को मिल गई ठीके काफी सारे आरोप इनको पर थे कि अभी का बहुत सारे IPOs देखने को मिल रहें खुद से सारी चीज़ों को manage कर रहे करके जो कि allowed नहीं होता है करके and उसी के साथ साथ कोटक महिंदरा बैंक की भी अगर हम लोग बात करे तो इनके ओपर भी एक restriction यहाँ पर डाल दिया गया कि digitally वे पे ये नए customer को onboard यहाँ पर नहीं कर सकते करके and और भी अलग-अलग restriction थे credit card and all that and उसके चलते stock यहाँ पर गिर गया so directly company के उपर नहीं बट उनके जो subsidiaries है उनके उपर वो restriction आ चुके and company का नाम है दोस्तो इडलवाइस yes इडलवाइस ग्रूप की अगर हम लोग यहाँ पर बात करें दोस्तो तो इससे related काफी सारे subsidiaries आप लोगो देखने कम जाती है यह financial service segment में काम करने वाली company है आपको पताईए इनके जो अगर आप products देखोगे तो बहुत सारी चीदों में company काम करते हैं stock broking में है insurance में mortgage loan में investment banking hedge fund की बात करें risk management की बात करें investment then उसी के साथ-साथ wealth management asset management mutual fund index fund fund मतब बहुत सारे private equity से लेकर सारी चीदों में company काम करते हैं देखने को मिल जाती है so definitely काफी popular यह company देखने को मिल जाते हैं इसी company के जो दिगच दो बड़े subsidiaries देखने को मिल जाते हैं उनके उपर RBI का action देखने को मिल जाते हैं इसी चीज़ के चलते हैं stock हम लोगों को लगबग लगबग 12% की करीब 11-12% की करीब crash होते हैं यह तो स्तीती अभी बहुत अच्छी सुदर गई वरना तो stock literally 17% crash हुआ था इतना भयंकर गिरावट देखने को यहाँ पर मिल था अगर आप देखोंगे चार्ट पेटन की उपर भी आपको एक बहुत बड़ा deep cut देखने को आप पर मिल रहा है तो कौन सी कंपनी की बात हो रही है इडलवाइस financial services limited इस कंपनी की बात यहाँ पर हो रही है तो अगर देखा गया तो RBA का रिस्टिक्शन हमनों को देखने को मिल गया यह देखिए इडलवाइस financial services share 17% fall ठीके क्यों क्योंके RBA का action के चलते है on two companies तो जो दो companies के उपर action लिया है यह और कोई नहीं यह इनी के हमनों को subsidies देखने को आपे मिल जाते है तो कौन से company है तो ECL finance और उसी के साथ साथ EARCL यह दो companies हमनों को देखने को आपे मिल जाती है इनके business के उपर क्या कर दिया RBA ने restriction डाल दिये है तेके lifetime ban भी नहीं होता है बट restriction है कब तक restriction रहेंगे obviously जो जो चीजे उनने rules regulations तोड़े होंगे या फिर जो चीजे allowed नहीं होती है वो उनने की होगी तो उससे related जो भी penalty होगी उसको complete करने के बाद क्या करेगा RBA वो restriction को हटा देगा और जब तक हटाएगा नहीं तब तक company का नया business उनको मिलेगा नहीं जो existing business है वो चलता रहेगा बट जब restriction आ जाते तो company में क्या मिस हो जाती है yes growth मिस हो जाती है मान लीजे मैंने 10 customer पकड़ लिये हैं ठीके 12 customer हो गये 15 customer हो गया RBA बोलती है अभी और customer नहीं ले सकते हो गया मैं तो अटक गया वही पे ठीके कब तक जब तक RBA वो restriction ना हटा दे तो 15 customer थे वैसे ही यहापे है बाकी नए customer में on board ही नहीं कर पा रहो और हमारे जो बाके के competitor है वो लगातार आगे बढ़ते जा रहे तो shareholder भी वहापे shift हो जाएंगे और यही चीज़े हम लोगों को फिलाल तो इडलवाइस के साथ होते हुए देखने को आपे मिल रहे तो बहुत सारे allegations से इनके पर बहुत सारे चीज़े होई है जैसे कि क्या-क्या चीज मेंटन नहीं क नहीं यहापे क्या किया है उससे related जो rules regulation है उनको उन्होंने maintain नहीं किया है तो इस चीज के चलते उनके पर restriction हम लोगों का आते वे देखने को मिल चुका है अलाकि इन दोनों company की बात करे ECL Finance और इडलवाइस ERC की बात करे asset reconstruction company उन्होंने assurance दिया है कि वो इस चीज को comply करेंग और वापस यहापे comeback भी करेंगे करके बड़ देखना पड़ेगा अब यह comeback कब होता है करके हालाकि RBA ने इनको पर restriction क्यों डाल दिया है तो बहुत सारे concern है प्लस उन्होंने बताय कि पहले भी complaint आई थी तो supervisory start यहापी हो चुके थे examination start यहापी होई थे और उसके बाद कौन सामनों को आरोप देखने को मिल रहा है evergreening stress exposure इसका भी आरोप हम लोगो देखने को मिल रहा है अब यह evergreening क्या होता है अगर आप इस channel को regularly follow करते हो तो इस point को मैं already 2-3 बार cover तो कर चुका हूँ क्योंकि share market की हमारी जो जर्मी है इस channel की बात करें 5-6 साल की उसमें यह व legal मतलब allowed नहीं है अभी आप बोलोगे allowed be allowed तो छोड़ दो पहले evergreening होता क्या है उसका अर्थ समझाओ बहुत सिंपल होता है बाई कैसे समझाओ चलो मान लो हमारी company है bank पकड़ो finance वाली company पकड़ो SMKC ठीक है अभी मैं क्या करता हो 10 करोड का लोन देता हूँ किसको देता हू मिस्टर X को देता हूँ मिस्टर X को मिने यहापे क्या कर दिया लोन दे दिया कितना 10 करोड का ठीक है मिने उसको बोला कि भाई यह जो साल है December 2024 जब December 2024 आएगा ठीक है मेरा 10 करोड का लोन लोटा देना एक normal layman language में हम लोग सीखने की कोशी करेंगे वो बोला ठीक है भाई ठ चलो आ गया तारीक December 2024 आ गया अभी मैंने बोला भाई पैसा तो दे दे वापस तो मिस्टर X बोलता है कि भाई पैसा तो नहीं है ठीक है वापस तो मतलब में लोन नहीं चुका पाऊंगा किश्ट नहीं चुका पाऊंगा मैं बोलूगा रहे भाई क्या बात कर रहे है तू अगर वापस पैसा यहापे नहीं देगा तो क्या हो जाएगा भाई मेरे books of accounts खराब हो जाएंगे मेरे NPS बढ़ेंगे मेरा प्रोविजनिंग बढ़ेगा मेरा profit प्रोविजनिंग बढ़ने के चलते नीच आएगा शेयर होल्डर नाराज हो जाएंगे में भी company में खुद के अब एक काम कर लिया भी एक और लोन ले ले बीस करोड का ले ठीक है इसको दो साल के बाद चुका लेना आप समझ रहे हो मतलब है एक लोन को यहापे जो default होने जा रहा है उसको बचाने के लिए दूसरा लोन दे देना ठीक है इसी को बोलते एक्ष्व में देने के लिए र बटका हुआ है तो यह शुरुआत से ही मेरी जिम्मेदारी बनती थी कि मैं उस व्यक्ति को properly due diligence करूँ वैसे उसके security security properly लेलू guarantee लेलू कि कल मेरा लोन दूब जाएगा तो यहापे मैं उसको recover कर पाऊ करके बट ऐसा तो लोग बहुत सारे करते नहीं क्यों ज्यादा ब्याच stress borrower मतलब ऐसे व्यक्ति ने उदार लिये जो कि वापस नहीं लोटा पा रहा है तो ऐसे व्यक्ति को क्या देना नए एक और नया लोन देना किस परपस के लिए to enable them to repay the existing loan जो पुराना लोन था उसको ही repay करने के लिए एक और नया लोन दे देना तो तो आर्वे ने इसके प बहुत सारे हम लोगों को आरोप लगते वे रिखने का आपे मिल चुके तो आर्वे ने लगा दिया इनके उपर restriction अभी लंबा चोड़ा investigation चलेगा rules regulation फॉलो करने पड़ेंगे तब ही जाके company वापस कमबैक यह पे कर पाएगे और यही reason है दोस्तों के नया business को अभी add नहीं कर पाएगे existing business को ही चला पाएगे तो इस चीज़ के चलते जी missing हो जाएगा जी बोले तो growth यहापे missing हो जाएगा वैसे भी company देखा गया तो इतना कुछ fundamental strong नजर नहीं आता है plus minus चलता है trading वारा stock नजर आ जाता है plus अगर देखा गया तो और company की पिटाई क्यों होगे because asset reconstruction company की बात करे ARC की बात करे उसका contribution इनके business में काफी अच्छा था so अगर contribution अगर अच्छा रहेगा और वही चीज़ों के पर restriction अगर आ जाए तो company के आने वाले numbers खराब देखने को आपे मिल जाएंगे marketing चीज़ों को पहले factor in कर लेता है and इसलिए stock आज के दिन हमलों को maximum 17% तक गि 30% ही है ठीक है and public की बात करे तो 30% so एक कुल मिला के drama क्या था वो मैंने आप लोगों के सामने आपे रख दिया है so आप लोगों को चीज़े समझ में आगे तो एक बात तो पक्किये दोस्तों कि RBI इबदम ही जादा अभी strict होते वे देखने को मिल चुका है कि कि finance की दुनिय इसकी growth खतम तो बड़ा बड़ा crash देखने को मिल जाता है so ठीक है दोस्तों आशा करते हो वीडिया अलप लगाओगा तो चाओ तो like and share कर सकते हो मिलते है next video में तब तक के लिए बब बाई